प्रिदान मंत्री नरींद्र मोदी आज गोरकपुर का दौरा करेंगे जहां वो 9600 करोड की परियोजिनाव को रास्ट्र को समर्पित करेंगे इन में सबसे महतोपुर और सबसे बड़ी परियोजिना गोरकपुर का खादकार खाना है इसकी कुल लागत 8603 करोड है और ये 600 एकड में बना हुआ है इसके अलावा पियम मोदी गोरकपुर में पूर्वी उत्तरप्रदेश के पहले एम्स और रमर्सी के हाइटेक लाब का उद्खाटन करेंगे इस बन जाने के बिहार ज़ारखंड और नेपाल के मरीजों को बहतर चिकितसा सुविधाई भी मिल सकेंगी तो कई बड़ी परियोजिनाओं की सौगात आज पियम मोदी गोरकपुर को देने वाले है अब बता दे कि जो ये सबसे हाइटेक लाब है आर एम आरसी उसके बन जाने से बिहार ज़ारखंड और नेपाल के मरीजों को बहतर चिकितसा सुविधाई मिल सकेंगी गोरकपुर को आज अर्बो की सौगात देने वाले है प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी खुद गोरकपुर पहुचेंगे और जिसके लिए वहाँ पे सुरक्षव विवस्ता सक्त कर दी गई है चपे चपे पर नजर रखी जा रही है प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी आज गोरकपुर के दौरे पर रहेंगे इसके बाद वो काशी के दौरे पर भी रहेंगे आपको बता दे कि गोरकपुर में 9600 करोड की परियोजना को रास्र को समर्पित करेंगे और इसमें सबसे महदवपूर है परियोजना खादकार खान ये सबसे बड़ी परियोजना है गोरकपुर की गोरकपुर का खातकार खाना जिसकी कुल लागत 8603 करोड है और ये 601 में बना हुआ है इसके लवा पियम मोदी गोरकपुर में पूर्वी उत्तरफ्रदेश ये पहले एम्स और आर एम आरसी के हाइटेक लाप का उद्गाटन करेंगे आज प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी गोरकपुर के दौरे पर रहेंगे कई परियोजनाओ का लोकारपड और शला नियास भी करेंगे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी आज गोरकपुर के दौरे पर रहेंगे जहां वो कई बड़ी ओजनाओ की सौगात गोरकपुर को देंगे 9,600 करोड की सौगात देंगे प्रधान मंत्री 2022 विधान सबस चुनाओं से पहले कई सौगाते देते हुए नजर आ रहे हैं लगतार उतर प्रदेश के दौरे पर नजर आ रहे हैं प्रधान मंतरी नरीन रबोदी और आज एक बफिर कई योजनाओं को सौपिंगे तो यह जो परियोजनाओं है यह चोटी योजनाओं नहीं है बलकि यह करोडों की योजनाओं हैं पीम मोधी के दौरे को लेकर सुरक्ष्व विवस्ता अभी सक्त कर दी गई है जिन्ता को संबोधित भी करेंगे जोब इतनी बड़ी सौगाते देंगे दो सबसे बड़ी जोगाते हैं जहां गोरकपुर खाद कारखाना है और दूसरा एम्स और तीसे ही सबसे बड़ी सौगात है आरेम आर्सी हाइटेक लाब जो की गोरकपुर ही नहीं आसपास के इलाकों की भी तस्वीर बदल देगी आपको बता दे कि यह गोरकपुर का सबसे बड़ा एम्स ह है जो की गोरकपुर को मिलने वाला है साथ ही आरेम आर्सी हाइटेक लाब का उदखाटन करेंगे आपको बताते कि इस से बिहार जहार खंड और नेपाल के मरीजों को सबसे ज़्यादा मदद मिलेगी दूर दरास के इम्स में जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी और इस खबर पे मैंसे जाद बाचीत के लिए समधाता गोविंद जुड़ चुके गोरकपुर से गोविंद क्या कुछ जानकारी है प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी के दौर इस सम्मंधित के साथ नेपाल वाखियों को बहुत बड़ी तोगार देंगे जानका चार दसकों से जो इसके यह क्याना मंतरी नरेंदर मोदी नियू रखी और अब यह जंता को सम्रपित हो जाएगा इसके बन जाने से इसके लोकार पर होने के बाद यहां का जो किसान है वो पूरी तरीक किसान लावांतित होंगे और खाद जो है इनको आसानी से यहां मुहया हो जाएगी इसके साथ लगबग हजारों लोग इसमें लोकरी करेंगे तो रोजगार का भी यह बहुत बड़ा स्नौरा अस्तर है इसके बाद बात करें एंस की तो एंस जब गोरतपुर के लोग या आ साथ जो रोग है उसके जो हिलाज के लिए यहीं पर हिलाज करा लेंगे तो खुली मुला करका है यह पुर्वांचल वासियों के लिए बहुत बड़ी सोगात है इसको लेकर उस्ताहिद भी है लोग और जो अन्द प्रदेश से भियान लोग आए हैं गुज्राफ से भियान कि लिए करने के लिए कि आशे हैं गुज्राइट अ है ने गुज्वांचल ने रेंदर बुलिक के लिए इस गयार है तो बार दीवांचल वश्तार अश्चल में रहें लुज्वांचल वैंगे रगुज्ण पुरी तरीके से हाँ आज आपको देखने को मिलेगा पिहार से राजस्थान से बात करें नैपाल से तमाम तरह के खलाकार यहां पर आई हुए हैं जी और जो गोविन क्या आप यहां पर मौजूद लोगों से बात कर सकते कि उन्हें कैसा लग रहा है जब आज प्रधान मंत् को किस तरीके से आयागे अच्छा पूछी को मिल लग लई है तौन आप देख सकती हैं तस्वीरों में लोग पूरी तरीके से हुश्साहित हैं उनका यहीं कहना है कि पदान मंत्री नरेंद्र मोदी के आघमन को लेकर हम उस्साहित हैं और उनके आगमन पर हम धोल नगारों से उनका स्वागत करेंगे तो फुल मिल्या लोगा जुला करता है आज गूरगपुर के लोगों के लिए किसी यत्यभाव से कम नहीं है नरेंद्र मोदी का आगमन और ये बड़ी बहुत जो बड़ी सौगात है ये लोगों को देने के ल कि लोगों के कद्र होने की संभावना है सजन सभाव में जो लगवक चार लाग लोग इस जो कारिक्रम है यहां आ सकते हैं इसको लेकर जिला परसासन पूरी मुस्ताइद हैं पूरी मुस्ताइदी बहुत जा रही है तो यहां गोरत पुर्स परसासन और जो ट्राफिक सब्सक्राइद कर सकते हैं प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी का पूरपूर के बाद कहां प्रस्थान कर सकते हैं कौन-कौन से मंत्री साथ में मौजूद रह सकते हैं प्रदान मंत्री के बात करें तो बात करें इसको मंत्री यहां मौजूद है करें तो जिस तरह से इत्वड़ी स्वागात देरे गोरपूर को प्रदान मंत्री तो जनता को संबोधित भी करेंगे क्या कुछ क्या सकते हैं अधी अपने संबोलन में वो दो हजार वाइस बिदान सबस्तार है जो विकास है उसको लेकर वहां मौजूद लोकों को संबोधित कर सकते हैं और एक बार आवहन भी कर सकते हैं प्रदेश के प्रदान मंत्री नरींद्र मोधित इसे विपक्ष को कित आसर पड़ सकता है जो लड़ाई है उसमें पूरी तरीके से बाहर हुता जा रहा है जूकि जो भी बधाल जो भी खालने थे जो भी प नरी परदान का मीन थे हैं उनको अब बहुत बड़ी स्वागाट मिलने वाली हैं तो फुल मिरया जूकर विजभाई है안 जरूर में जरूर मिरेगा जी गोविन जिस तरह सितिवड़ी सौगात दे रहे हैं प्रधान मंतरी नरींद्रम मोधी तो इससे लोगों का स्वास्त सुविधाओं का तो अच्छा हो गई, रास्ता खुले गई, साथ ही रोजगार के कितने अस्थर पैदा होंगे? जी बात करें, जब ये खटलाइजर का स्वास्तार खाने का नूर रखा गया था, कभी से लोगों को रोजगार मिलना चारी हो गया था, लगबग हजारों की संख्या में यहां लोग दिर्दार काम करते थे, एक तरह से उनको भी रोजगार मिला, इसके बन जाने से लगबग 10 करेंगे, तो यह भी एक बहुत बड़ा सौगात है लोगों के लिए बेरोजगार मिल लोग है, जुकि एक साथ अगर 10 जार रोजगार यहां मिलते हैं, तो प्रियोग साला बना है, वहां भी रोजगार मिलेगा, तो आइसे अगर कारी करम होते रहेंगे, लोकार पर होते र लिए इस ख़बर पर हमाई से समधा था, गोविन जुड़े थी गोरकपूर से, तो गोरकपूर आने वाले प्रिधान मंत्री नरींद्र मोधी उनके साथ ही मुख्य मंत्री, योगी आदितनाथ और एडिप्टी सीम भी मौजूद रहेंगे, राजजिपाल, आननन्दी बै जनता को देंगे और उसके साथ ही वो अपने संबोधन भी देंगे, साथ ही जो बीजेपी का कारकाल रहा है उतरप्रदेश में जितनी वो पलब्दिया हासिल करी हैं और गोरकपूर के लिए जितने भी काम कि उसको भी गिना सकते हैं अपने संबोधन के दोरान, उसके झाल